हलो फ्रेंड्स वेलकम टू वेब दुनिया और हम लोग फिर हाजिर है एक बार युनिवर्सिटी कैमपस में और इस बार का हमारा जो विशय है वो यह है कि लड़कियां भी छेड़ती हैं अब तक हमने सुना होगा कि लड़के छेड़ते हैं लेकिन इस बार हम नया टॉपिक लेकर आये हैं तो इस बारे में क्या कहती है युवा पीडिया आये उनसे बात करते हैं कि लड़कों को भी पता चले कि इस चीज से सफर करने में कैसा लगता है इसलिए लड़कियों को करना चीए बट फॉजस एंटर्टेइन्मेंट इसलिए नहीं कि किसी को परेशान करें या फिर 21st century में जी रहा है तो obviously कि लड़किया का इतना राइट तो होगे कि मतला वह आजकल मज़र लेती है लड़के भी साथ में मस्ती करते लेकिन लड़कों का जादा इंपैक रहता है कि छेड़ने चाड़ने पर क्योंकि उनकी हरकत एक्चुली लेवल क्रॉस कर जाती पर लेकि रास्ते चलते ऐसा अन्नोन से कभी नहीं हुआ मेरे साथ भी कभी कि हाँ तो usually तो लड़के की लड़कों कि आदा तो जी जो फोकर्ट लड़कियों चेड़ते बाकी लड़किया ऐसे सड़क पे तो I don't think कि मैंने कभी देखा है होता तो है सुना बहुते लेकिन experience कभी नहीं experience नहीं है that means कि लड़किया इतना छेड़ती नहीं है जिसे देखें आए दिन मतलब लड़के तो छेड़ते रहते हैं वो तो नॉर्मल है बट लड़कियों के केस में यह नॉर्मल नहीं है and मैंने भी किसी को नहीं देखा इसे छेड़ते हुए so but मैं ऐसा सोचती हो कि अगर छेड़ना स्टार्ट हो गया तो बहुत बड़ा रेवालिशन होगा एक टाइप का कि जो यह केस होते हैं लड़कियों के साथ तो वो नहीं होंगे I think अगर यह स्टार्ट हो गए यह चीज तो यह नहीं होंगे इसे तो लड़किया नहीं छेड़ती है लेकिन आप ऐसा है कि छेड़ना चाहिए और ऐसा है कि लड़कों को मजा चखाने के लिए छेड़ना तो चाहिए यहिए क्योंकि आए दिन अपन देखे लड़के अधर से निकालकर चेड़ते तो ऐसे लड़कियां भी कर सकती है लड़किया ये सोचती हैं अभी आप जानती है अपनी sociate izz men power वाली है तो इसले लड़किया ये सोचती है कि नहीं चलना चाहिए लेकिन एक हसाब से चलना तो चाहिए और कुछ लड़किया होती है जो एक दम अलगी होती है जो चेड़ती है बाकि एसे अलमूस 80% लड़किया नॉर्मल रिती है छेड़ना इन दे सेंस मतलब नॉर्मल फ्लर्टिंग बाकि जो आप बोलरे रास्ते चलते वो तो कुछ-कुछ होता है जो यहां पर इस एरिया में इतन आता चलता ये ये से...